हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breaking News 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, दसवीं पास के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में आठ सौ इकचालीस वैकेंसी। जी हां, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ऑफिस अटेंडेंट के पद पर आठ सौ इकचालीस वैकेंसी निकाली है। इनमें चार सौ चौवन जनरल कैटेगरी के, दो सौ ग्यारह पद ओबीसी, छिहत्तर ईडब्ल्यूएस, पचहत्तर एसटी और पच्चीस एससी के लिए आरक्षित है। इन पदों के लिए आधिकारिक वेबसाइट R B I dot government dot in पर जाकर आप पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन कर सकते हैं, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक दिया जाएगा, वहां से भी आप आवेदन कर सकते हैं। फीस जमा करने की भी अंतिम तिथि पंद्रह मार्च तक रखी गई है और इन पदों के लिए भर्ती परीक्षा का आयोजन नौ व दस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को होगा। एक मार्च से 60 साल से अधिक उम्र के लोगों को लगेगी वैक्सीन, प्राइवेट अस्पतालों में भी अब टीकाकरण। केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में लिए गए फैसले के बारे में प्रकाश जावड़ेकर व रविशंकर ने जानकारी दी। उन्होंने बताया कि केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में कोविड 19 वैक्सीनेशन के अलावा पुडुचेरी में राजनीतिक उठापटक पर भी चर्चा हुई। केंद्रीय मंत्री जावड़ेकर ने बताया कि आगामी सोमवार यानी एक मार्च से कोविड 19 वैक्सीनेशन के दूसरे फेज की शुरुआत हो रही है। इसके तहत बुजुर्गों को दस हजार सरकारी चिकित्सा केंद्रों व बीस हजार प्राइवेट चिकित्सा केंद्रों में वैक्सीन दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, नीतीश कुमार और डीएम समेत चौदह लोगों पर मतदाता सूची में हेराफेरी का आरोप लगाते हुए मुजफ्फरपुर कोर्ट में केस दर्ज। जी हां, मुजफ्फरपुर सिविल कोर्ट में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और मुजफ्फरपुर डीएम सहित चौदह लोगों के खिलाफ परिवाद दायर हुआ है। चक्की सुहागपुर निवासी चंदन साहनी ने बुधवार को दायर इस परिवाद में आरोप लगाया है कि दो हज़ार इक्कीस में होने वाले पंचायत चुनाव में वोटर लिस्ट में मतदाताओं की संख्या बढ़ाने के लिए अवैध तरीके से एक पंचायत में दूसरी पंचायत के लोगों के नाम जोड़े जा रहे हैं। आपको बता दें कि दो हज़ार बीस में विधानसभा चुनाव जीतने के बाद से सीएम नीतीश कुमार लगातार विवादों में घिरते जा रहे हैं। अब मुजफ्फरपुर में पंचायत चुनाव के दौरान वोटर लिस्ट में हेराफेरी का आरोप लगा है। इस मामले में उनके साथ मुजफ्फरपुर के डीएम और चौदह अन्य लोगों पर भी आरोप लगाया गया है। अब इस परिवाद के संदर्भ में सिविल कोर्ट चार मार्च को फैसला लेगा। इस पर भी कार्रवाई होगी या फिर नहीं, इस बात की पुष्टि भी चार मार्च के बाद ही हो पाएगी।
अगली बड़ी खबर, बिहार की सड़कों पर जल्द फर्राटा भरेगी लग्जरी इलेक्ट्रिक बसें, सामान्य बसों से कम होगा किराया।
जी हां, बिहार की सड़कों पर जल्द ही इलेक्ट्रिक से चलने वाली बसें दौड़ेगी। पटना वासियों को लग्जरी इलेक्ट्रिक बसों की सहूलियत देने की तैयारी पूरी हो चुकी है। जल्द ही इसकी शुरुआत होगी। इसके लिए आठ बसें पटना के फुलवार शरीफ पहुंच चुकी है। इन आधुनिक इलेक्ट्रिक बसों के बारे में बताया जा रहा है कि यह एक घंटे में रिचार्ज होगा और फुल रिचार्ज होने पर यह 250 किलोमीटर तक का सफर तय करेगी। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम ने आठ इलेक्ट्रिक बसों की खरीदारी की है। फिलहाल इलेक्ट्रिक बसों को राजधानी पटना से राजगीर होते हुए बिहार शरीफ और पटना से हाजीपुर होते हुए मुजफ्फरपुर तक चलाया जाएगा। अगर यह सफल रहा तो बाकी जिलों को भी इलेक्ट्रिक बसों का प्रोजेक्ट से जोड़ा जाएगा। आपको बता दें कि इन बसों का किराया सामान्य बसों से कम होगा। अगली बड़ी खबर, कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए बिहार में अब कुछ जगहों में फिर से लगेगा लॉकडाउन। जी हां, कोरोना के नए केस में हो रहे वृद्धि को देखते हुए देश के कुछ शहरों को लॉकडाउन कर दिया गया है। कोरोना के सुधरे हालात के बीच अब फिर संकट के बादल मंडराने के बाद बिहार स्वास्थ्य विभाग अलर्ट हो गया है। ऐसे में जो लोग ये सोच रहे हैं कि बिहार में लॉकडाउन लगेगा वो राहत की सांस ले, क्योंकि ताजा हालात के मद्देनजर बिहार में कोरोना के हालात फिलहाल ठीक है। कुल सक्रिय मामलों की संख्या बुधवार तक पाँच सौ सैंतालीस है। वहीं रिकवरी रेट की बात करें तो बिहार में यह निन्यानवे दशमलव इक्कीस प्रतिशत है। बिहार में कोरोना से मौत का आंकड़ा भी देश की अपेक्षा काफी कम है। जमुई, अरवल, बक्सर, मधेपुरा, शेखपुरा और सुपौल में एक भी सक्रिय मामले नहीं है। अगली बड़ी खबर, एलजेपी का बीजेपी में विलय, बिहार विधान परिषद में अब एक भी सदस्य नहीं। जी हां, बुधवार को सभापति की मंजूरी से बिहार विधान परिषद में लोक जनशक्ति पार्टी का विलय भारतीय जनता पार्टी में हो गया। इस विलय के साथ ही चिराग पासवान की पार्टी का प्रतिनिधित्व बिहार विधान परिषद में शून्य हो गया। वहीं भाजपा के सदस्यों की संख्या अब 21 तक पहुंच गई है। गौरतलब हो कि सोमवार को बिहार सरकार के वन एवं पर्यावरण मंत्री नीरज कुमार बबलू की पत्नी नूतन सिंह ने भाजपा का दामन थाम लिया। आपको बता दें कि नूतन सिंह बिहार विधान परिषद में लोजपा की एकमात्र सदस्य थे, जिन्होंने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल की मौजूदगी में बीजेपी की सदस्यता ग्रहण कर ली है। विधानसभा में गलत जवाब पर आरजेडी का हंगामा, सरकार पर गुमराह करने का आरोप। बिहार विधानसभा में प्रश्न उत्तर काल के दौरान राज्य सरकार की तरफ से दिए गए जवाब को आरजेडी के विधायक ललित यादव ने गलत बताया। आरजेडी विधायक ने ग्रामीण कार्य विभाग से जुड़ा सवाल पूछा था, जिसके जवाब में सरकार की तरफ से मंत्री जयंत राज ने सदन में जो जानकारी दी उससे ललित यादव सहमत नहीं दिखे। यादव ने कहा कि सरकार की तरफ से दिया गया जवाब गलत है, अधिकारियों ने गलत जवाब बनाकर सरकार के मंत्री को दे दिया और यही बात अब सदन में कही जा रही है। ललित यादव ने कहा कि इस मामले में विधानसभा अध्यक्ष एक कमेटी बनाकर जांच करा। ललित यादव बार-बार सरकार के ऊपर आरोप लगाते रहे कि सदन को गलत जवाब से गुमराह किया जा रहा है।
अगली बड़ी खबर, विधानसभा के बाहर वाम दलों का प्रदर्शन, सीएम से इस्तीफे की कर रहे हैं मांग। जी हां, बिहार विधानमंडल के बजट सत्र में विपक्ष के तेवर गर्म दिख रहे हैं। विपक्षी दल के विधायक लगातार अलग अलग मुद्दों पर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। वाम दलों के विधायकों ने कल नीतीश सरकार से इस्तीफे की मांग को लेकर विधानसभा के बाहर प्रदर्शन किया। बिहार में बढ़ते अपराध एवं नीतीश मंत्रिमंडल के 18 से ज्यादा सदस्यों एवं विधायकों पर आपराधिक मामले होने को लेकर वाम दल ने नीतीश कुमार से उनके इस्तीफे की मांग की। वाम दल के विधायकों का कहना है कि बिहार सरकार में 18 मंत्री के ऊपर अपराध के गंभीर आरोप लगे हैं, उनके साथ रहते बिहार में सुशासन कैसे कायम रह सकता है। बिहार में आए इन अपराध हो रहे हैं, जीरो टॉलरेंस की बात मुख्यमंत्री करते हैं, लेकिन अपने सहयोगों पर गंभीर आरोप के बाद भी उन्हें मंत्रिमंडल में शामिल कराकर क्या मैसेज दे रहे हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार का बड़ा फैसला, अब जमीन के नक्शे का भी होगा दाखिल खारिज। जी हां, बिहार सरकार अब जल्द ही जमीन के नक्शे का भी दाखिल खारिज करेगी। इसके लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग इसकी तैयारी में जुटा है, जिसके बाद अब टेक्सचुअल म्यूटेशन के साथ साथ स्पेशल म्यूटेशन शुरू करने वाली है। इसकी तैयारी को लेकर एक मार्च को इसके लिए एक दिन का वर्कशॉप का भी आयोजन किया गया है। इसके लिए गुजरात, ओडिशा और तेलंगाना से वरीय पदाधिकारी और तकनीकी कर्मी को बुलाया गया है। इन तीनों राज्यों में स्पेशल म्यूटेशन पहले से ही किया जा रहा है। वर्कशॉप में ये अधिकारी बिहार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अधिकारियों को तकनीकी सिखाएंगे। बड़ी खबर, किसी को फंसाने के नियत से शिकायत की तो खुद फंसेंगे, अधिनियम में होगा संशोधन। जी हाँ, लोक सेवक या किसी को फंसाने के नियत से शिकायत की तो यह आपको महंगा पड़ेगा। आप झूठी शिकायत करने पर खुद ही फंस जाएंगे और सजा तक का ऐलान हो सकता है। जांच के दौरान यदि शिकायत गलत पाई जाती है तो शिकायतकर्ता के खिलाफ कार्रवाई होगी। वहीं जांच के दौरान यह पता चल जाएगा कि जानबूझकर या दुर्भावनाग्रस्त होकर झूठी शिकायत की गई है तो शिकायतकर्ता को सजा भुगतनी होगी और जुर्माना भी देना पड़ेगा। इसे लेकर राज्य सरकार बिहार लोकायुक्त अधिनियम 2011 में संशोधन करने जा रही है। सरकार का मानना है कि लोकायुक्त अधिनियम में संशोधन के बाद लोकायुक्त कार्यालय को प्राप्त होने वाली झूठी शिकायतों पर रोक लगेगी। ग्यारह महीने बाद आईजीआईएमएस में शुरू हुआ किडनी ट्रांसप्लांट सर्जरी और ओपीडी सेवाएं भी बहाल। लंबे समय से आईजीआईएमएस में किडनी ट्रांसप्लांट का इंतजार कर रहे मरीजों के लिए एक अच्छी खबर है। शहर के आईजीआईएमएस ने करीब 11 महीने बाद किडनी प्रत्यारोपण की सुविधा फिर से शुरू कर दी है। मंगलवार को पटना जिले के बख्तियारपुर के 25 वर्षीय एक मरीज का ट्रांसप्लांट किया गया। पिता ने अपनी किडनी देकर बेटे की जान बचाई है। इसके अलावा आईजीआईएमएस में ओपीडी सेवाएं चल रही है, लेकिन कम मरीजों को ही परामर्श दिया जा रहा है। अभी कई विभागों में ऑपरेशन के लिए तीन महीनों तक का समय नहीं मिल रहा है। ऐसे में आईजीआईएमएस के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर मनीष मंडल का कहना है कि सर्जरी व ओपीडी सेवाएं भी बहाल कर दी गई है, जल्द ही पहले की तरह नियमित हो जाएगी। अगली बड़ी खबर, झारखंड से बिहार और उड़ीसा का सफर होगा आसान। एक तारीख से चल रही है राउरकेला जयनगर ट्रेन। जी हां, झारखंड से बिहार व उड़ीसा का सफर आसान होगा। ट्रेन से राउरकेला जयनगर जाने वाले यात्रियों के लिए राहत की खबर है। 25 फरवरी से राउरकेला जयनगर ट्रेन को चलाने की हरी झंडी मिल गई है। अब राउरकेला जयनगर ट्रेन से सफर करना आसान होगा। ये ट्रेन हटिया, रांची और मोरी स्टेशन पर रुकेगी। इसके आसपास के लोगों को जयनगर तक का सफर करना आसान हो जाएगा। ये सप्ताह में तीन दिन चलेगी। बिहार पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी। केंद्रीय चयन परिषद ने बिहार पुलिस कांस्टेबल के चौरासी सौ पंद्रह पदों पर भर्ती के लिए होने वाले लिखित परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी कर दी है। इसके लिए आपको सीएसबीसी के ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि C S B C dot Bihar dot N I C dot in पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक दिया जाएगा, उससे आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बता दें कि सीएसबीसी ने एडमिट कार्ड के अलावा परीक्षार्थियों की एग्जाम सेंटर की लिस्ट भी जारी कर दी है। परीक्षार्थी इस लिस्ट में अपने रोल नंबर की मदद से चेक कर सकते हैं कि उनका परीक्षा किस शिफ्ट में है, किस जिले में है और किस केंद्र पर है। इस भर्ती के लिए 14 और 21 मार्च को परीक्षा होनी प्रस्तावित है। पहली पाली की परीक्षा सुबह 10 से 12 बजे और दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर 2 बजे से 4 बजे तक होगी। इसके अलावा आपको बता दें कि अगर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पाता है तो डुप्लीकेट एडमिट कार्ड केंद्रीय चयन परिषद office, Boring Road, secretariat hall, Patna में 10 मार्च से 11 मार्च के बीच सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक लिए जा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, सड़क हादसे के दोषी वाहन का रद्द होगा रजिस्ट्रेशन, ड्राइवर का लाइसेंस भी निरस्त होगा। जी हां, बिहार में सड़क हादसों में लगाम लगाने के लिए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सड़क दुर्घटना में दोषी वाहन का अब रजिस्ट्रेशन रद्द किया जाएगा। इसके साथ ही चालक का लाइसेंस भी कैंसिल कर दिया जाएगा। परिवहन सचिव संजय अग्रवाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुए बैठक के बाद इस फैसले पर सारे अधिकारियों को निर्देश दिया है। इसके साथ ही सरकार ऑटो और बस में ओवरलोडिंग को लेकर भी एक विशेष अभियान चलाने वाली है। जिलों में हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ फिटनेस जांच अभियान में भी तेजी लाने का निर्देश दिया गया है।
और अंत की बड़ी खबर, नरेंद्र मोदी के नाम से जाना जाएगा दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किया उद्घाटन। जी हां, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने बुधवार को दुनिया के सबसे बड़े और अत्याधुनिक क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया, जिसका नाम अब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर होगा। इस स्टेडियम में एक लाख बत्तीस हजार दर्शक बैठ सकते हैं। राष्ट्रपति ने गृह मंत्री अमित शाह और खेल मंत्री किरेन रिजिजू समेत कई खास मेहमानों की मौजूदगी में स्टेडियम का उद्घाटन किया। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि टेस्ट मैच में सबसे पहला दोहरा शतक मारने वाला भारतीय खिलाड़ी का नाम क्या है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।